लूख तांटरिक देश हम देखें हैं और मेरा मानना है कि इस तरह के बयानों पर टिपड़ी की जाए और यह इस देश के नागरिकों के अपूल की जाए संपर्दाय से आते हूं लेकिन आपका एक मानवी आधार तो होना चाहिए कि आप एक देश है जिसमें कि लोकतंत्र है और लोकतंत्र का पूरा एक सिस्टम बना हुआ है सब को लेकर चलना है उसमें अगर कोई भी इस तरह का बयान देता है तो पहली मेरे मन में जो प्रतक्री की जाए और कई बार हो सकता है कि वह भड़काने के लिए आपको अपने मूल मुद्दों से हटाने के लिए भी इस तरह के लोगों को लगा दिया गया है सरकार से आप वह सवाल ना पूछ पाएं जो सिक्षारोजगार के हैं स्वास्त के हैं बुनियादी सुधाओं के हैं और इस तरह के बयान इतने हिंसक बयान दे जाएंगे कि आपको कई बार लगता है कि इस पर फॉरी टिपड़ी देनी बहुत ज़रूरी है तो मैं कई बार इस चक्रवियो को देख करके बहुत सिहर जाता हूं कि देश की बहुत आयत संख्या को इस तरह से कोई एक धर्म की से बोलेगा दूसरा उसका काउंटर देगा और आप उसी मुल्जे रहेंगे और जिस वक्त हम शायद कोई अच्छी बहस कर सकते थे उस बहस को हम चाकू तलवार बल्लम और लिंचिंग और इस पर लेकिन दूसरा पक्षिस का ये भी है कि कई बार इसकी मुखालपत करना भ बेसम्मान करते हैं तो मैं मैं समझता हूं कि भर सरकार को इस देश के तमाम नयाय पसंद लोगों को या संस्थाओं को खास कर इस बात का संघ्यान लेना चाहिए और मैं उमीद करता हूं कि अभी भी इस देश में एक स्वायत नयाय या फालिकागर का होगी जिसका एक अधिकार होता है स्rict2 संग्यान लेना और वह संग्यान लेगी कि भारत की जामुप पहले क्या है कि दिया पता नहीं मैं जैसे मैं किसी साध्वी आउन लोगों कि बारे में टिपड़ी करने पर सोचता हूं कि मैं क्यों उनुपर टिपड़ी करूं, वो कौन लोग हैं? वैसे ही मुझे कई बार लगता है कि आरेसेस प्रमुक कौन है भाई, जिसकी बयान पर हम लोग टिपड़ी करें, आरेसेस प्रमुक ठीक है, एक संगठन है, उनका संगठन है, उनके मन में एक आइडिया एफ इंडिया है, जो भारत को खास किस्म के रंग में एक रंग, एक विचार, एक भारत बनाने का खाब देखता है, और वो तो दावा करता है कि वो गैर राजनितिक संगठन है, उसका प्रमुक कुछ भी बोल सकता है, उनको वाजादी है इस बात को बोलने में, लेकिन मैं कई बार सोचता हूँ कि भाई कि आप भारत के नागरिक हैंगे नहीं, उस संविधान में एक नागरिकता का पूरा पूरा अनुच्छेद बना हुआ है, नियम कानून बने हुए हैं, वो बताते हैं, संविधान अगर ठीक नहीं करेगा, संविधान को कोई तोड़ेगा, तो उसके लिए तमाम संस्थाइ बची हैं, यह उनका काम है, ऐसलिए आपको ने हुजूर, आप भारत के किस हक से, किस पद से आप यह बयान दे रहें, और आपकी बात कोई क्यों माने, मेरा संविधान मुझे कहता है, कि मुझे अपना मजहब मानने का हक है, मुझे अपने मजहब को प्रसारित करने का हक है मुझे मजहब ना मानने का हक है, यह मेरा संविधान मुझे देता है, और नागरिक्ता के हिसाब से मैं अगर रहूँगा, मैं उसके नियम कादियों को फुल्फिल करूँगा, अरे भाई, RSS प्रमुक जी उस समय कहा थे, जब इस देश में CENRC जैसा कानून बना, धर्म के अधार पर नागरिता तेह कर रहा था, देश में बहुत बड़ी आबादी के लोग सड़क पर उतर कर रहे थे, यह नागरिकों को बांटो मत धर्म के अधार पर, तब आप कोई बयान नहीं थे, अब आप जैसे लग रहा है कि कोई विराट पुरुष है, भाई, वो उनका अधेश है, वो कह रहे हैं, अच्छा मेरे घर में तुम रह सकते हो, लेगिन मेरी शर्दों पर अन्ना होगा, यह मुझे लगता है बहुत आपती जनक है, पर जिस तरह के सर बयान आ रहे हैं, अभी इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए, गुजरात के अंदर, पूड ब पढ़ रहे हैं, उसमें सहयोग कर रहे हैं, निश्यत रूप से ये प्रशन तो अनागरिक के तौर पर आपके मन में उठेगा ही, कि माली जीए, एक देश है, लोकतांत्रिक देश है, कोई धर्म संसत करके कहें कि काटो, मारो, एक धर्म इसके लोगों को मुसलमानों के खिल जो जैसे एक संगठन RSS, RSS मुख्य संगठन है, जो बड़ी प्यारी भाषा में, बहुत मर्यादित भाषा में, बड़ी अच्छी अच्छी बातें करता है, और जो ये कहता है कि यह देश इस इस तरह का है, इस इस तरह का नहीं है, वो बहुत अच्छी अच्छी बातें ल नहीं को इसको सबक्राइब एक सब्रेइन estáid कामुलंट गई पाने यह युववईनिक और इंटने दर्म के नाम पर संगठन और वह घर दिन आये चिरन ो भागवा समभिधान बना ला hani यह सब्रेइन तो ठीक नहीं है कोई जो काहता है करत कि अखंड भारत बनाएंगे कि हम जो है इसको हिंदू राष्ट बनाएंगे मुझे लगता है कि यह सब इस देश में किस दशा में जा रहा है अच्छा माल लीजे मैं मैं इस देश का प्रधान मंत्री हूं और मैं जानता हूं कि नियम कानून काइदे से कोई चल रहा है तो मैं तो नजर रखोंगा कि कोई समविधान जिसकी शपत मैंने लिए उस समविधान के इतर को ही बात कर रहा है तो मैं कदम उठाओंगा कियार मेरे नागरिकों माटो मत मेरे देश में धर्म के नाम पर इस तरह कि सामपरत नफरत नफैलाओ अगर मैं खामोश हूं तो मौनम स्विकार लक्षण मीनी की कि कि साबों में लिखा हुआ है कि हो सकता है आप चुप-चाप यह सब चाहते हैं कि यह सब होता रहे क्योंकि कई बार तो जो भीतर वह बाहर निकल आता है कि कपड़ों से पहचानों कौन विरोत कर रहा है कोई बड़े पर खड़ाओ कहता है इतनी जोर से बटन दबाओ कि शाह क्यों गुलाम थे और आपके हिंदूों में भी बहुत सारे लोग गुलाम हैं उनके अंदर तो कभी उगरता की भावना उस तरह से आई नहीं अमबिटकर फूले पिरियार भगत सेंग राहुल संकरत्यायन लहियाक अंशीराम ये तो आपके धर्म और आपकी विचार के भी विज्ञान और तकनीक के विकास से मनुष्य का जीवन कितना सुविधा जनक आसान बने लोगों में कितना प्रेम और भाईचारा बढ़े उस समय इस देश में गाय गोबर गोमोतर नाले के गैसे चाय गडेजी प्लास्टिक सरजरी बादल से रडार काम नहीं करना महाबार ुछ फारत में जोतिश विज्ञान में सारा विज्ञान होते होते अब क्या इस देश में किवल एक चिंता बचाई हो है कि इस देश को इंदू राष्ट म NATO है क्या मतलब क्या मैं तो βार वार यह पूछता हूं मैं एक विदयारती हूं Indi साहिध का विद्यारती हूं मेरे प पाकर पातर जोर के मस्जिद लई चिनाय ताचण मुल्ला बाग दे का बहरा हुआ खुदा आए कभीर कहां गये वो इस भारत के नहीं थे वह इंदु नहीं थे रहदास कहां गये जसकेलन के पात के पात में पातर पूजे हरी मिले और कहरें हैं ऐसी दुनिया बावली पातर बावनाएं नाजुख उसी की होती है या भावनाओं की कद्र उन्हीं की है अगर आपका आप ताकत वर इस्थते में हैं अगर आप कमजोर हैं तो यह ऐसी सामाजिक सब्सक्राइब कोई भावना नहीं आप भूक से मर जाएं आप गरीबी में मर जाएं आप आप किसान होकर कर आत्महत्या कर लें आप बेरोज़गार होकर कि यूपी बिहार में चलिए नौजवान जिस उमर में वो देश के लिए कुछ बेतर कर सकते तो वो आत्मत्या कर रहा है यह सब इस देश मो रहा है लेकिन चुकि वो गरीब हैं वो कमजोर हैं वो कोई दलित पिछड़े हैं कोई आदिवासी है जमीन के लिए लड़ता लड़ता मर जा रहा है कोई घर के लिए मरता मर जा रहा है वो उसकी भावना का कोई कीमत नहीं है आप ताकतवर हैं तो आपकी भावनाओं की कीमत होती है और आपको लगता है कि मेरी भावना सब की भावना है इसलिए मैं उस भावना को तो मानत किसका है और उन्हीं में से कई परंपरा के लोग कहते हैं कि हम तो अनात्मवादी दर्शन के हैं हम तो आत्मा और इश्वर को नहीं मानते हैं बुद्ध कौन थे इसलिए मैं कोट करता हूं भाई देखिए माहुल खराब है अभी कौन जेल में है देखिए जिसे जो चाकुते गाउं के लिए कोई कारिकम करेगा तो वो जेल में होगा कोई अगर पढ़ेगा लिखेगा बोलेगा तो वो जेल में होगा कल को आप जेल में हो सकते हैं मैं जेल में हो सकता हूं क्यों क्योंकि हम शायद सच की बात कर रहे हैं हमारे हिंदी में कवी हैं राजेश जोशी उन लगता है कि हम भीड तंतर में जा रहे हैं और इसलिए मैं बार बार कोट करके बोलता हूं सुरक्षित रहना भी बड़ा जरूरी है भाई उमर खालिद इतने साल से जेल में है आप खलपना करें उनके घरों पर क्या बीत रही होगी प्रोफिसर हैनी बाभू जेल में बाद मे से तसा कोट है कि मैंने कबरिस्तान में उनकी भी कबरें देखी जिनों ने इसलिए नहीं कभी हक की बात सच की बात बोली कि कहीं मार न दिये जाए उनकी भी कबरें कबिस्तान में हैं तो भाई कम से कम हम खुद से नजर मेला सकें एक दौर में जब इतिहास लिखा जाएग तो यह लिखा जाएगा कि जब हकुक की बात करने पर जेल हो रही थी लोग खामोश किये जा रहे थे मारे जा रहे थे तब कम सकम हम अपने लिए बोल रहे थे इसके लिए हम बोल रहे हैं इसके लिए हम बार बार कभीर फूले पेरियार को याद कर रहे हैं भले ही आप उनको को याद करते हैं फूले को याद करते हैं पेर eaar को याद करते हैं मह उन्हीं का लिखा हुआ पढ़ रहा हूं इसलिए थोड़ी एक सुविधा है कि मैं एक वैचारीक परंपरा का हूँ जिसके आजादी मुझे भारत का सम्विधान देता है मैं किसी के किसी दूसरे के हग को कोई बाती नहीं करता हम तो मुंपतों प्यार की बात करते हैं कबीर कह रहें हमने इश्क मस्ताना आमन को बेकरा रिका रहें आजाद या जग में हमन को हम किसी का हक चीन करके कोई बाती नहीं और यह सारे लोग कौन लोग हैं यह हक चीन करके अरे अभी सुप्रीम कोट के का क्या मैं यह सवाल भी ना पूछूं कि जहां सरकारी नोकरियां बेची जा रही है रिजर्वेशन खतम किया जा रहा है सारे प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन नहीं है क्या यह सवाल पूछने पर भी आप जील में डालेंगे चोलो छोड़ो देवी देवता की करोन लोग गरीबी रहा के नीचे हैं पांच किलो अना जो 500 रुपर भी जी रहें क्या मेरी चिंटा मेरे भारत की चिंटा ये नहीं है इस पर भी आप जैल में डालोगे जैंटा तो लेकर हो रही है ना देश में देशन ने कि लेकर लिए तो बार बार ध्यान बटकाने के जलती थी मां बार बारों वेक्ष पकर ने कहांगे वाले तो तो अधेरे में भांट जाये यह आपको मिली इतना इतना नफरत लगते रहो अपस में लड़ते रों मेरा इसने मेरा इस ने चेन लिया मेरा अर डो बल्लियाँ थी दोनों को रोटी कुछने लड़ने लगी कि इसकी में बंदर आया चुछा को मैं न्याय करूंगा तराजू लेके आया और दोनों की रोटी तराजू पर रखता था लाव बराबर का जब देखा कि एक तरफ भारी है तो उसमें से तोड़ कर खा लिया तो दूसरी वाली भारी हो गए उसको तोड़ के खा लिया का बराबर बांटूंगा रोटी और दो हाल मुझे लगता है कि हो सकता है 20-25 साल बाद लोग याद करें कि यार हमारे देश में रंग की भी धर्म होते थे फूलों की भी जाती हो गई थी पानी का भी जाती पूछे थे लोग मूं चरकनी की भी जाती बड़ा अफसोस करेंगे लोग इसको बहुले आबादी की इस टाइब का मुहावरा हो गया उनके पास मीडिया है उनके पास पैसा है उनके पास संगठन उनके पास सत्ता है और उनके पास एक उतेजना वाला लोगों को नफरत कराने वाला विचार है तो ये विचार बहुत तेजी से लोगों के बीच फैलाया जा रहा है और इस वि आवाम नफरत पसंद नहीं है, लेकिन वो खामोश होती है, और जब आप खामोश होंगे, तो जो ताकत वो रहे हैं, उसी के पक्षमगी नहीं जाएंगे, जो 10 पीजदी, 15 फीजदी लोग, सेकुलर, डेमोकरिटिक, प्रोग्रसिव, भारत के समिधान को मानने वाले हैं, वो थोड़ी से लोग बोल रहे हैं, भीड तो देखिए, भीड जिसके पक्षम काम कर रही हो, वही भीड तयार करेगा, इस उत्तेजना का फाइदा जिसे मिल रहा है, वो इस उत्तेजना को भरकाएगा, पूरे देश, जिसे मान लिजे, आग लगाई जाए कहीं, तो आग से ज पाइदा हो रहा है, एक आदमी रोटी बेलता है, जिस तरफ देश बढ़ रहा है, जिसका आप समर्थन कर रहे हैं, वो गलत है, कैसे सुधार आएगा, बिल्कुल चिंता आपकी वाजीब, मेरी भी कभी कभी चिंता होती है, कि मान लीजे, मैं बहुत अच्छी किताबें प करूं, तमाम लोगों को पढ़ूं, भगत सिंग को पढ़ूं, और फिर मैं देखों कि मेरे सामने, मेरे समाज में तो उसका आफर दिखनेगा, वो बिल्कुल दूसरी तरफ खड़ा है, वो खुश है, चूड़ी टाइट है, पता नहीं, मतलब वो किस किस चीज में खुश ह है, तो हिंदू बन के खुश है, अगर अरक्षण खतम हो रहा है, तो समण बन के खुश है, अगर महिलाओं पर कोई पाबंदी लग रही है, महिलाओं को हख हुक नहीं मिल रहा है, तो पूरुष बन के खुश है, अगर गरीब मारा जा रहा है, तो अमीर बन के खुश है, उन सब को अलग-अलग पहचान में खुश किया जा रहा है। इसलिए मेरी चिंता तो होती है कि मेरी आवाज कहीं गुम तो नहीं हो जाती है, गाउं तक जाती है कि नहीं, लोग इससे प्रभावित होते हैं कि नहीं, मेरी चिंता है और यह होनी भी चाहिए। पता नहीं, लेगिन फिर भी मैं निराश नहीं होता हूँ, मैं फिर कह रहा हूँ ना, कि जो लोग नफरत करा रहे हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा तंत्र है। और एक खास किसम से नफरत के लिए इस देश को बहुत पहले से तयार किया गया है। धर्म के नाम पर मुशलमान विरोधी होना, जाती के नाम पर दलित पिछड़ा दिवासी विरोधी होना, शहर के नाम पर गाउं विरोधी होना, पढ़े लिखे होने के नाम पर अनपढ़ होने का विरोधी होना, अंग्रेजी वाला बोल रहे हैं अगर आपको आ रहा है तो वो dirty people जो होते हैं उनका विरोधी होना ऐसे तो एक भीर तैयार की गए अब जो लोग सत्ता में हैं वो इसका इस्तेमाल कर रहे हैं वो धरम के नाम पर एक धरम के खिलाप दिखा करके दो काम कर रहे हैं अपने लोगों को खुश कर रहे हैं और गोलबंद कर रहे हैं मेरा काम क्या है मैं इस तरह के हर नफरत के दोर में खड़े होकर के बोलूं और यह बोलूं की धरम के नाम पर जो आग लग रही है सब मारे जोशी मठ में पाहर टूट रहा है तो वो धरम देख करके नहीं गिरेगा भाई जब पेट्रोल 100 रुपया लीटर होगा सरसो का तेल 200 रुपया लीटर होगा गैस सिलेंडर 1200 होगा तो धरम देखकर नहीं होगा मैं बार आप बार बार नफरत की बात करेंगे मैं बार बार तो कबीर के समय में भी भीड कबीर की पीछे नहीं थी कबीर अकीले थी कबीरा खड़ा बजार में लिये लुकाटी हाँ जो घड़ जारो आपना चले हमारे साथ कबीर के साथ कोई नहीं गया उस समय के हुकमारानों के साथ थे राजा माराजाओं के साथ थे मिट गया इति मुझे उमीद है कि एक नेक दिन ये आग बुझेगी, अफसोस मुझे केवल इस बात कहीं, जब तक आग बुझेगी, तब तक पता निक है, what subscribe will be released, मुझे डर है कि अपने लोग उसमें जल रहे होंगे किसी के घर ज़ल रहे हूंगे. किसी की क्या करीयर जल रहा होगा किसी की मुहब्बज जल रही होगी. लेकिन बुझेगी तो आग जरूर बस यह कि कब बुझेगी इसको देखना होगा हमारे आखों के सामने बुझेगी यह आने वाली पीड़िया अपसूस करेंगी कि तुम तुम आग सौंपकर हमें गए तब तक का इंतजार करना होगा मगर मैं अपने को आग बुझाने वाली लोगों की सूची में इतियास में दर्ज कराना चाहता हूँ अभी इलावाद हाई कोट की बेंट लगनों को एक हैसला आया निकाइच नाम में लेकर जो OBC का आरक्षन को लेकर उस पर क्या कहना है देखिए OBC यह रामराज्य है यह बहुत अच्छा रामराज्य है तमाम OBC की जातियों को तमाम सेडूल कास्ट और सेडूल ट्राइब की जातियों को गाउं गाउं इस समय पूरे देश में आप गाउं में जाए आप आप लोगा चैनल लोग देखते हैं यह बात गाउं तक पहुंचेगी और गाउं के लोग जरा एक बार देखें जैसे मैं अपने गाउं का बार बार उधान देता हूं 15 साल पहले 15 सरकारी नौकरी वाले थे और कावण होने कोई नहीं जाता था कथा बागवत कहीं कहीं होता था कहीं कोई खंट रामाट पाठ करा लिया कोई कुछ करा लिया 15 साल बाद आज मैं अपने गाउं को देखता हूं 15 लोग कावण होने जा रहे हैं 15 घरों में कता बागवत हो रही है और सरकारी नौकरी वाला जीरो हो गया यह 15-20 साल का मेरे गाउं का इतिहास है मेरे गाउं और गाउं कजबों में दूर कहीं लोग इस वीडियो का दुखत भूल जाओ आओ तुम्हें परलोक में ले जाते हैं उस परलोक में ले जाएगा और इस लोग के भुला देगा अन लोगों को मैं कह रहा हूं आप अपने बच्चों के नौकरी को याद करो और अचानक देखो कि राम राजी वाले आपके लिए छोड़ क्या रह करो मेरी को टिपड़ी नहीं है यह जो ओबीसी आरक्षण जिनको नहीं मिल रहा था जिनको यह समझाया गया कि ओबीसी का हक कुछ लोगों ने खा लिया आओ तुम हिंदू बंजाओ हम तुमको अखंड भारत देंगे लो तुम्हें यह अखंड भारत में रामराजी में य लोग हुए है जिसमें से पौने दो दर्जन के वल समण भरती हुए है चाहे प्रोफेसर की नियुकति हो चाहे समूख समूग समूख समूख सबकी नौकरी में आरक्षन ख़तम है तो रामराज्य में शंबू कर अपनी जगहें न भूले उन्हें उन किरदारों को वही जग जाएंगे लिए जरा हिंदू राष्ट के नाम पर जो लोग इंज्वाय कर रहे हैं उन लोगों को अपने बच्चों की बविश्च की चिंता है धरम न कोई पार्टी से बचता है न कोई नेता से बचता है यह नेता नहीं थे तब इनका धरम था और यह नहीं होंगे तब बनाया जा रहा है जिहादी की घटना मैंने देखी बाई कुछ दिन चला कि वह मुसल्मान है अनीज मुहमद अनीज यह क्या और लगे सब हिंदू राष्ट वाले जिहादी जिहादी टीट करे वह चैनल भी वह जीव है तलवार लेकर करता है मैं क्या यह उस पर टिपड़ भाई कि भाई मत काटो मेरी भूमिका तो यह होगी इसलिए मैं मैं बार बार कह रहा हूं यह चारो तरस नफरत फैलाई जा रही है आप बलातकारियों की भी जाती और धरम देखी जा रही है हातरस पर यह नहीं बोलेंगे यह उन नाओं पर नहीं बोलेंगे और इस पर बो मालिक बदल गया तो घुलामों का क्या कहना आप चलिए उन पर क्या ही टिपड़ी करें कोई चैनल कोई संस्थान का बात ही नहीं है यह तो पूरा मानोता खत्रे में है उसको बचाएं तभी कुछ बचाएं बड़े लोगों का ही होता है मैं तो बार-बार कह रहा हूं कि जो भी सभ्यताम में मलाई होती है वो वही खाते हैं और बाकी लोगों को केवल उनके हिस्से जो खर पत्वार वही आता है विकास के नाम पर जो हुआ आदिवासियों वाले में देख लिजे विकास के नाम पर फाइदा जिसका होगा नुकसान उसका नहीं लिया जाएगा तो यग में हों को ही और होगा मुक्ष किसी और को मिलेगा शुक्रिया